हेलो, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब, उम्मिद करता हूँ कि आपका दिन हो काफी अच्छा रहे और आपकी जो प्रेटरेशन है दोस्तों वो भी बढ़िया चल दी होगी, अब हम चलते हैं हमारे आज गे टोपिक की तरफ और इस क्लास में हम डिसकस करेंगे इंटरनल स्यूर्टी का जो हमारा टोपिक दिल्डाता उसको हम किंटिनू करने वाले हैं तो इससे पहले एक बार आपको देख लेते हैं सलेबस को कि अभी तक हमने क्या-क्या कावर कर लिय हैं देखिए दोस्तों हमने अगर हम बात करें तो अभी यहां पर सिक्यूर्टी चलेंजर मेनेजमेंट हैं बॉर्डर एरियाज में लिंकेज और और टोपिक यहां पर कवर किया था बाकि आज हम डिटेल से कवर करेंगे इस टोपिक को और इसके साथ हमने वेरियस सिक्यू करनेवाले हैं आज हम बेशिकली हाँ पर डिसक्यूर्टी चलेंजीमेंट बॉर्डर वाले एरिया में और हम डिसक्राइगे इससली टर्रिजम और इसके लाँ हम कुछ और बी छोटव शेल्च ऊटवलें से इनको कवर करने वालें ठीक है देखो देखा जाए तो ये various security forces वाला जो point है ना ये वाला जो UPC mains में slave बस दिया गया है ये काफी heavy portion है यही काफी lengthy भी है तो ये हमने cover कर लिया है अब आज हम discuss करेंगे terrorism के बारे में आज हम discuss करने वाले है terrorism यही आतंकवाद and role of external state and non-state actors यह हम discuss करने वाले हैं देखिए ये class live कुछ कारणों से नहीं हो पर दोस्तों को थोड़ा internet वगरा की कुछ दिक्कत थी मैं गहीं बहार था इसलिए मैं ये class record करके आप logo तक पहुचा रहा हूँ और अगर इसमें कोई भी डिक्कत हो अगर आप करने तो आप मुझे comment box में बता देना ताकि जो next class होगी उसमें मैं वो चीज़ा आपको repeat है revise हो करवा दूँँआ ठीक है तो आप इस class को अच्छे से enjoy करना आज हम discuss करें टेरिजम के बारे में तो टेरिजम के बारे में हमारे दो class हे रहेंगी यानि हम बेसिक discuss करेंगी टेरिजम क्या है किस तरीके से effect करता है तो ये सारी चीज़ाँ एस सारे expects को हम check करने वाले है तो पहले सबसे पहले बात याती है कि सब terrorism है क्या झीए क्योंकि ये एक बहुत ही बढ़ा क्यूशन आता है बाबने काफी बार देखा होगा terrorism के बारे में और इसके बारे में थोग सा देख लेते हैं देखे दोस्तों बात ऐसी है कि terrorism है ना इसकी कहीं भी कोई clear definition नहीं है अगर आपको simple सदों में बोलूँ तो no clear definition यहनी इसकी कहीं भी कोई clear प्रिभासा नहीं है ऐसा क्यों है क्यों भी terrorism की प्रिभासा नहीं है दोस्तों हम बात करते हैं देखिए बात यह है कि हर एक देश है ना अलग-लग अपने साफ से definition देता है जैसे कि हम आपको simple सी बात कहूं मैसूद अज़र आपने नाम सुनाओगा मैसूद अज़र का तो जो मैसूद अज़र है वो इंडिया के लिए के एक आतंगवादी है इंडिया के लिए के एक terrorist है ठीक है लेकिन वहीं देखा जाए तो पाकिस्तान के लिए क्या है वो वहाँ का एक leader है देखा जाए तो फर्क ह करता रहते हैं ठीक है और खास अगर हम बात करें तो थोड़ा सा वेश्टन कंट्री चा कॉंसेप्ट देखते हैं और फिर इंडिया का देखेंगे देखो हमें बाकी हर एक कंट्री से कोई मतलब नहीं है आपर हम डिस्कस यह करेंगे थोड़ा ग्लोबल से फिनोमेना कैसा क्य हैं और इंडिया का फिनोमेना के है वह फिर इंडिया का एंगल के वह तो हम डिसकस करेंगे करेंगे तो तो डिखो जो वेस्टन कंट्री है ना इनहीं हम बोलते हैं कि पस्चिमी देष समझ रहे है कि जो religion है ना जो religion है वो basically terrorism को boost करता है mostly वो बात करते हैं Islam की कि Islam जो धर्म है वो आतंगवाद का क्या है मिल्क आतंगवाद यह तरीके से उनका simple definition यही है कि इसलाम है वो आतंगवाद को promote करता है तो Islam का एक terrorist है उनकी simple definition यह है लेकिन यह definition हर जगा सही नहीं बैठती आपको भी पता है और दूसरी बात United Nation उसने भी अभी तक कोई क्लिए definition है वो नहीं दिये इन्हीं सहीं प्राष्टर सेंगे United Nation है उसके द्वारा भी अभी तक कोई ऐसी क्लिए definition नहीं दीगेगी भिया terrorism या आतंवाद के हैं यह तो मैंने आपको बता दे है simple सा यह आप यह बोल सकते हो कि जो western देश है USA जैसे देश है वो basically आतंवाद गो religion से connect करते हैं कि भी यह religion से connect एक चीज है जो थोड़ा समय आपको बता दिया अब हम बात करते हैं इंडिया का एंगल यह नहीं हमें इंडिया का तो बता होना चाहिए न कि इंडिया में क्या है तो हम बात करते हैं हमारे इंडिया की देखो भारत के एंगल के हम बात करें तो हमारे देश में जो आतंवाद ह यहां पर फीट नहीं बैठती है हमारे देश में आतंगवाद की सिंपल डेफिनेशन है वह यह रखी गई है अगर हम बात करें तो कि आप वो सकते हो यूज और थ्रेट यूज और थ्रेट ओफ या अगर मैं आपको बोलूँ हिंसा का या वोलेंस का सहरा लेके आप कोई भी पॉलिटिकल टार्गेट या पॉलिटिकल गोल आपना अचीव करना चाते हो उसको इंडिया में ट्रेजम या आतंगवाद के नाम से जानते हैं मैंने क्या कहा यूज और थ्रेट्स ओफ यूज पॉलिटिकल गोल यहीं कोई भी परसन है कोई इसी सहंस्ता है जो अपने कुछ पॉलिटिकल टार्गेट हैं राजनिति कुछ स्वार्थ हैं उनको पूरा करने के लिए हिंसा का सहरा लेती है उसको हम इंडिया में आतंगवाद के नाम से जानते हैं और हमारे देश में अब और केसे नाम से साथ सा के केर सब्राण बिमें सब्सक्रा我 सब्सक्रा मैं चैंप्रता है हम इंडिया में होम्स्टा ब ब्लेट इसी सीधार सा कई कि उसक्ली के मिलेट से पढ़ने के लिए काम है तो इसे सारी है या वोसके तो कि आतंगवाद को counter करने के लिए हमारे देश में home ministry, cabinet secretary और ministry जो हमारी military है वो इसको लेके deal हुए याँ पर करती है और दोस्तों आतंगवाद की एक theory है terrorism की वो है आतंगवाद की sociology theory या social theory आप बोल सकते हो sociology theory बोलते हैं उसको है वो इंडिया के साब से fit है याँ इंडिया के अंदर आतंगवाद की तो sociological वाले एक theory है जैसे जिस सामाजिक theory बोल सकते हो वो ज़्यदा fit बैठती है क्या है वो theory थोड़ा समा आपको बताता हूँ दोस्तों ये sociological theory है जो social theory है वो basically ये कहती है कि society सुना ध्यान से society ने समाज का कोई marginal section या बोल सकते हो कि depressed section simple सब्दों में अगर हम बोलें तो society का कोई ऐसा section जो दबा हुआ है ठीक है प्लस में काफी परेसान है उसके उपर काफी सारे अत्याचार हुए है, atrocities हुई है, समझ रहे हो, जिसके पास कोई option नहीं है इन्हें एक तरह से आप simple सब्दों में हम ये बोल सकते हैं society का वो person या वो section या वो लोग जो काफी depressed है जो काफी torture क्या गया है, काफी प्रेसान क्या गया है, वो work क्या है अपने कुछ फाइदों के लिए क्या है, terrorism है, उसको boost करते हैं समझते हैं कैसे fit हैं, आपने के बार सुनाओ का आतंगवाद कैसे होता है कोई person है, जिसकी सरकार ने किसी कानवस, उसको कोई justice नहीं मिला हो मुयों वगरा में आपने देखा होगा, तो वो क्या है, अपना justice या न्याय लेने के लिए क्या आतंगवाद का सारा लेता है, violence का सारा लेता है, तो वही चीज क्या है, आतंगवाद में करनड होती है वो basically हिंसा को promote करता है, और वहीं से आतंगवाद हो जाती है, ऐसा क्यों, कि उस आदमी के पास कोई option नहीं होता, तो उसे last में कहीं हत्यार उठाने पड़ते हैं, और वो कहीं न कहीं आतंगवाद को boost up करते हैं जैसे थोड़ा सामने डिसकस कहा था पहले, नोर्थिस्ट के अंदर जो next light वगर हैं, वो कैसे करते हैं काम, वो भी कहीं है, कहीं न कहीं सरकार से कुछ policy से कहा हैं, नाखूस हैं, और वो अपना revenge नने के लिए कहा हैं, सरकार के खिलाफ अत्यार उठाते हैं, और वो फिर क्य इंगल से वो देखते हैं, लेकिन हमारे देश में कहें, society का दबावा सेक्षन है, वो कहीं न कहीं terrorism की तरह जाता है, ठीक है, यह आपको ध्यान रखना है, अब दोस्तों आतंगवाद गीर में आपको बात करूँ, तो मोटे तोर पर ध्यान रखना आतंगवाद तीन तरह की तीन टैप क्यों होते हैं, एक होता है, वो हो सकता है, आप जिसे बोलोगे, हम बात करेंगे उसको, उसको बोलते है, state sponsored terrorism, ठीक है, मैंने क्या कहा, number one, state sponsored terrorism, discuss करेंगे, तीनों के तीनों एंगल, एक नेक बार सुनू, पहला आतंगवाद का जो पार आप बोल सोगो है, state sponsored terrorism, य ठीक है, और तीसरा होता है, वो होता है, international terrorism, अंतराश्टिय आतंगवाद, तीनों मैं अलग-लग से discuss करेंगे, लेकिन हमारे देश में सबसेदा अगर हम बात करें, तो दोस्तों हमारे देश में है state sponsored terrorism की हम बात करने वाले हैं, क्या है state sponsored terrorism हम समझेंगे, तीनों को discuss करेंगे वैसे, लेकिन आज हम discuss करेंगे mainly state sponsored terrorism, क्योंकि ये काफी बड़ा है और काफी important है, और कई सारी चीज़े इसमें आने वाले हैं, तो आप heading डा सकते हो, state sponsored terrorism, state sponsored terrorism, या state के द्वारा sponsored गया गया, आतंगवाद आपसे बोल सकते हो, दोस्तों, state sponsored terrorism हैं इंडिय में हम देखें, तो ये basically indirect war है, ये आपको ध्यान रखना है, इसकी शुरुवाद कहां से होती है, वह मैं आपको तुछा background बताता हूँ, इन्ही आतंगवाद की शुरुवाद की अगर हम बात करें, तो देखते हैं कहां से क्या होती है, दोस्तों, बात है, अगर हम simple सी बात करें, आपको पता है World War II हुआ, इसके बाद में दो major country आई थी, एक आई थी थी USSR, जिसको आपन बोलते हैं, रूस या रसिया, और दूसरी थी वह थी USA, और इन दोनों के बीच में कहा है, लाई चल रही थी भई, चल रही थी नहीं चल रही थी, जानी दुस्मनी वाली, पता है न, ये भूल गे यहीं, USA और USSR को इसमें कहा है, सर, Cold War चल रहा था, ठीक है, और USA, USSR को दबाना चाहता था, और USSR कहा है, USA को, तो हुआ क्या दोस्तों, सुनना थुड़ा सा, जोग्रोफिकल आपको में सिज़े समझाता हूं, खड़ाई जी आज़ेगा, ये है जैसे आपका में लग, USA, ये य यहाँ पर आपको बता है, जो स्वड़ा में हैलेट करता हूं, ये पार्ट किसका है, ये है आपका, USSR का सुरी, दोस्तों, जो Central Asian कंटीज हैं, आपने नाम सुना होगा, कजाकिस्तान, तजाकिस्तान, उजबेकिस्तान, इस्टैप के जुस्तान, इस्टैप के जुस्तान लो कि अफगानिस्तान भी क्या है, उस्टैप के USSR सामिल था, कानी होगी यहाँ तक लिए, ठीक है, और ये इधर क्या है, आपका, USA भाई साब है, अब होता क्या है दोस्तों, USA ने एक चाला की खेली, तो आपको बताता हूं, स्टोरी सुनना जान से, बहुत इंपोर्टेंट आ का माने वाली आपकी, इन क्लासेज के बाद में दोस्तों, आपे, जीस पेपर थेड में, इंटरनल सिक्यूरिटी का कोई भी क्यूशन चोड़गे नहीं होगी, यह मेरा आप से वादा मान लो, यह आप चैलेंज जोस भी इसको देख लो, यहनी जितना आम आपको कार करा हो इसका नाम है साओधी अरब, और साओधी अरब आप जानते हो कि इसलाम का मेन कटर देश था, यहनी मुसल्मान हो गया, आप उसलाम का जो मेन देश, कटर पंती देश बहुत सकते हो, एक्स्ट्रीम वाला, वो है साओधी अरब, ठीक है क्यों महावे मक्का मदिन आपको धा यहां पर यह प्लान किया, कि बिया अफगानिस्तान के जो लोग है, अफगानिस्तान के दर्ती पर क्या है, हम ट्रेनिंग देंगे, किनको अफगानिस्तान के लोगों को, और उनको ध्रे ध्रे के है, उनका ब्रेन्वास करेंगे, कि भया, जो यह USSR है न, यह अच्छा देश नहीं है, क्यो है, हम आपको बताता हूँ, दोस्तों, USSR यह रिखनी रसी है न, वो बेसिकले कह है, कम्यूनिस्ट कंट्री है, और कम्यूनिस्ट कंट्री है न, तो वो ब्रेन्वास का सारा लिया गया, और इसमें क्या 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 गया, पाकिस्तान की धरती पर बहुत सारे कैम पगरा बने आगे, वहाँ पर अफगानिस्तानी जो लड़ाके थे, इनको ट्रेनिंग दे गई, और उनको क्या है, एक दम एक्सपर्ट किया गया, ठीक है, प्लस में, ये काम तो क्या क्या, पाकिस्तान ने, भाई अब बात ये कि साओधी रव ने क्या किया, और दोस्त कैम पर आते थे लड़ाके, उनको ट्रेनिंग दे गई, उनको ब्रेन्वास करवाने में हिल्प करी, कि भैया इसलाम है, वह तो बगवान इनको अल्ला को मान रहाए, ये अल्ला को नहीं मान रहा, तो हमारे खिलाफ होगे, इनको हमें खारगे फैया करना, इनको जिहाद फै तो तालिबान क्यों तियार किया था ताकि USSR को हराय जासके क्योंकि भीया यह लड़ाके के अब लड़ेंगी इस एरिये में किसके खिलाफ रशिया के खिलाफ तो रशिया के इस एरिये को छोड़ देगा और ही प्लान था उसका USA का समझ गए तो इस तेकर का प्लान था उस टेम पर यह धान रखना यह यह आपके खिलाफ है इसको आप उखार गिफ है कि अफगानिस्तान में आपके सत्ता काईब होगी हम आपको funding नहींगे आपके सारी help करेंगे क्योंकि हम क्या है हम आपके supporter है समझ रहे हो ऐससे कहें USA ने यहाँ पर गेम खेला क्यों USA को हरना चाता था और यह उसने politics खेली और उसकी help से कहें दोस्तों उसने USSR को तोड़ा था तो देखा जये तो कहें USA ने directly लड़ा है थुड़ी लड़ी नहीं डिरेकली नहीं लड़ी उसने क्या क्या proxy war किया proxy war का मतलब खुद नहीं गया indirectly war करवा रिया यहाँ पर और USSR को कहें हरवा दिया समझ रहे हो तो यह दोस्तों USA की strategy थी और यह जो तालीबान बना यही बाद में धिरे-धिरे कहें समस्या गंबिर होती ही क्योंकि हुआ क्या कहानी कुछ ऐसे होती है अगर आपको बताओं की जैसे ही अफ़कान इस्तान यहाँ पे आजाध हो जाता है और तालीबान की सरकार यहाँ बैठती है तो दोस्तों आपको पता है कि जो-जो लोग सब लड़ रहे थे अफ़कानिस्तान के अंदर, सब गो तो सरकार में हिसा नहीं मिल गा ना, तो कई लोग कहा है, नाकुस हो जाएंगी, तो वो कहा है, दीरे दीरे देखा जाएंगी, तो कुस तो कहा है, USA के खिलाफ ही हो गए, कि USA कौन सा इसलाम को सपोर्ट कर रहा है, USA खुद ही एक इसलाम कंट्री नहीं है, समझ रहे हो, तो ऐसे कहा है, धेद्रे के मामला फैलता गया, क्योंकि आपको पताया कहते हैं न, कि जब आप दूसरों पर कीचड़ खगोगे, तो खुद को कहां से अची जिज़े में लेंगी न, तो वह वाली बात थी, गोट इट, तो यही होता है, कि तालिबान क्रेट के अतना होने ऐसे, लेकिन बाद में समस्या घंभीर बन जाती है, और दोस्तों, इससे पाकिस्तान को एक बड़ा फैदा हो गया था, देखा जैतों उनको, पाकिस्तान को कहें, इस टैप के प्रोक्सी वार की कहें, एक्स्पियेंस हो गया था, क्योंकि उसने 10-15 साल कहें, अफगानिस्तान के अंदर आतनवात फला है न, तो उसको ट्रेणिंग पर मिल लगी, अफगानिस्तान को, कि अच्छा, ऐसे-एसे करके मैं यह कर सकता हूँ, तो यहाँ पर पाकिस्तान ने कहें, उस ट्रेणिंग का बहुत हिल्प ली, और बाद में, जैसे ही यहाँ पर अफगानिस्तान अलग होता है न, बाद होती है, ग्लोबल लेवल पर, बिलब स्टेट स्पॉनसर, तो देखा दे, तो यहाँ पर क्या है, पाकिस्तान, साओधी रभ और युएसे, बताओ यह आतंगवाद को स्पॉनसर कर रहें नहीं करें, फंडिंग दे रहें, नहीं दे रहें, बिल्कुल दे रहें, कि पाकिस्तान के तो दर्थी का यूज हो रहा है, और अफगानिस्तान जो आपका, यहाँ पर साओधी रभू क्या है, वो रेडिकलाइजेशन पर फोकस कर रहा है, एक तरके से एक्स्ट्रीम जो आइडिलोजी है, जिहादी वाली, वो बुष्ट कर रहा है, और USA क्या है, यहाँ पर फंडिंग दे रहा था इनको, पाकिस्तान को, कि आप आतनवाद फैला उच्छे से, अफ़कानिस्तान के अंदर, ताकि अफ़कानिस्तान वाले USSR को हराइए, और फिर हम मेरा वजूद पूरा होजए, तो इस तकी कार्णी थी, इसको बोलते है, इस्टेट इस्पोंसर, यहनि जब कोई राज्य, राज्य का अंबलब आ है, आप देखू, इस्टेट का अंबलब ऐसे बहुत सकते हो देश, इंटरनेशन लेवल पर इस्टेट का अंबलब कोई कंट्री होती है, कंट्री वर्ड नहीं बोलते हो, वो स्टेट वर्ड यूज करते है, जब कोई भी कंट्री है, वो ट्रेलेजम को सपोर्ट कर रही है, उसको बूष्ट कर रही है na, उसको बहते हैं, स्टेटस The collected, ट्रेलेजम या स्टेट इस्पोंसर आत्रवात, समझ गई, तो यहाँ पर आपको दिखा रहे है कि यहाँ इस्टेट इस्पोंसर ट्रेलेजम यहाँ, तो यह क्या है प्रोक्सिव और एक तरीके का क्या कि हम आपको सारा बेग्राउंड यहां पर बता दिया अब दोस्तों बात ही है कि यहां पर जो सवुदी रफ्थाप का सुनो ध्यान से यहां पर क्या हो रेक्षा कि क्या हो गया इसको हाँ अब मैं आपको बता रहा था कि यह जो आपका सवुदी रफ था यह क्या कर रहा था सॉुदी रफ बैसिकली अफकाने साम पाकिस्तानाल अर्य एरया में क्या ह होन लड़ाकों को रेडिकलाइस कर रहा था अब रेडिकलाइस कर ने के यह teasing brain world कर रहा था दो तरीके से वह brain एक हो सकता है आपका long term radicalization और दूसरा हो सकता है short term long term radicalization का मतलब यह है कि 15-20 सालों के अंदर के हैं लोगों का ध्रिय ध्रिय ब्रेन्वोस करना है चोटे बच्चे होते हैं उनको बच्पन से ब्रेन्वोस करना कि यह USSR वाले आपके दुस्मन हैं यह इसलाम को नहीं मानते हैं इसलाम के follower नहीं फेगंबर को नहीं मानते हैं और short term वाले के हैं जो young generation है जो कि किसी कार्णवर सरकाह से कुछ नहीं है उसको बढ़का के उसका के जल्दी से ब्रेन्वोस करना यह एक दो साल में तो इस तरिके से radicalization प over-ground workers क्या है over-ground workers देखें दोस्तों बात ऐसी है सुनना थोड़ा ध्यान से यह over-ground worker वाला concept है वो भी मैं आपको भी समझाता हूँ थोड़ा terrorism का एक तरीका होता है देखो कि आतंवाद कैसे फैलता हूँ मैं आप आपको आगे बताने वाला हूँ दोस्तों कहानी यह होती है सुनना जब पाकिस्तान एक्जाम्टल से समझा रहा हूँ जब पाकिस्तान ने अपने देश में camp लगाई और वहाँ पर अफगानिस्तान ही लड़ा कोई अफगानिस्तान लोगों के training देखे उनको भढ़काया वगरा जो भी काम किये ठीक है तो पहले पाकिस्तान ने कहें खुड परोक्सी वार मतलब इंडारिक्सी अइन मतलित देखना जब इंडारेक्से और आप उसे बोल सकते हो और यून खूरिला वार मौर में कहें जीट जो लडाई अब कर देखे तो हम जाता है ने शिवा जी वग अगडरा कि में देखे होगी और जब अकौनिस्तान नया देश बन गया, अब भिया पाकिस्तान उनकेंपू का क्या करे, आचाय थूढ डालेगा, ओमन सिवातर कुछ न कुछ तो करेगा ना वो, ऐस तो डिबैटने वाला हैं, तो पाकिस्तान ने क्या किया, पाकिस्तान ने टार्गेट किया जमुएंड क करश्मीर को हमें लेना है, क्यों लेना है हो समझाता हूँ, दोस्तों कहानी ऐसी है, पाकिस्तान इंडिया से 1947-48 में वोर कर चुगा था, 1965 में कर चुगा था, और 1971 में कर चुगा था, ध्यान है ना आपको, और इन तीनों ही लडाईयों में आपको बता है, पाकिस्तान की कै बुरी हार हुई थी, ठीक है? पाकिस्तान हार हुई थी, लेकिन सबसे वड़ी चिंता की बात क्या थी? 1970 अमल वाली हार थी ना वो पाकिस्तान की, वो भूँत ज़्यदा बूरी थी, क्यों बूरी थी? क्योंकि जो Eastern Pakistan यह आज का जो Bangladesh था न वो basically 1971 में बना था वो उस टाइम पे Pakistan का पार्ट था और India ने कहाँ उसको आजात करवाया यह देखा जाये तो 1971 में इंडिया ने पाकिस्तान को दो भगों में बाढ़ दिया अब आपको बता है क्या इंडिया ने कहाँ पाकिस्तान को तोड़ दिया था तो पाकिस्तान को जखम गहरे था हो गये थी क्या इंडिया ने सब कहाँ मेरे को तोड़ दिया तो वो बात कहाँ चुप गई उसको तो पाकिस्तान चाहता था कि मैं भी इस चीज़ का बदला लूँ और मैं भी इंडिया को feel कराऊं कि आप अपना पार्ट जब खोते हो तो कितना बुरा फिल होते हैं तो पाकिस्तान ने 1974 के बाद एक अप्रोच रखी वो यह रखी कि बस इस जमवन कस्मीर को separate करवाना है यह जमवन कस्मीर को इंडिया से आजाद करवाना है आजाद करवाना है इंडिया से separate कर देंगे तो अपने आप आजाद हो गए ना तो यह target पाकिस्तान ने बना लिया लेकिन पाकिस्तान को यह भी समझ में आ गया कि भाया मैं direct लड़ाई लड़कर कभी नहीं जीत सकता इंडिया से यह उसको भी समझ में आ गी अब उसने यह plan किया कि मैं direct लड़े लड़े लड़ूँगा मैं use करूँगा proxy war यह इंडियर्कली लड़े लड़ूँगा जैसे एफगानिस्तान के अंदर किया था यह उसने एफगानिस्तान के लड़े थी पाकिस्तान के ground में लोगों को तयार किया फिर बेजा, तो अब यूए पाकिस्तान क्या करेगा इंडिया में, पाकिस्तान ये प्लान किया, कि क्यों नहीं पाकिस्तान में जो केंप लगे वेना, उनके अंदर यूथ को ट्रेनिंग दी जए, सोसाइटी के दबेवे सेक्शन जो भी है, ठीक है, वहाँ पे, और उनको ट दबेवे हैं, marginalized section ना, उनको target करेंगे, उनको select करेंगे, क्योंई वो कहें, सरकार से, कुछ नहीं है, भारत की सरकार से, और उनको कहें, धिरे-दिरे उनका brainwash करेंगे, जैसे अफगानिस्तान के लोगों का वास किया था ना, साउधी एरव ने, सेम वही concept, कि इंडिया के अं आतंगी गती वीडियों में आप बोल सकते हो, कि भाया, जैसे ही आतंगवादी, पाकिसान से इंडिया में, तो उनको रहने के लिए घर दे देंगे, ये वाले, प्लस में उनको और खाना पिना देंगे, प्लस में इंडिया की local information दे देंगे, समझ रहो, इस type के काम, तो दो पाकिस्तान की टेरियरिजम को सपोर्ट करते हैं, उनको indirectly कोई तो funding देता है, कोई उनके लिए सूसना प्रवाइड करता है, इंडिया से, कोई उनके लिए क्या है, गोला बारुट लेके आता है, कोई उनके लिए बंवं बनाता है, समझ रहो, तो ये लोग क्या है, ये बोलते हैं, और ground worker, अब दोस्तों, और ground worker कही तर्किया सोकते हैं, और ground worker है, वो लेबर के रूम में भी हो सकते हैं, यनि कोई लेबर वाला काम करवा के दे देंगे, प्लस में वो हो सकता है, कि वो finance देने वाले हो, पैसे देने वाले हो, funding देने वाले हो, इन आपको बता है, जम्माण किस्मीर से भी आतंगवाद को funding जाती है तो वो कहें, OGW finance वाली team होगी उनके लग से प्लस में ओर्गाण वर्कर हैं वो दोस्तों आपके कहें, यहाँ पर radicalization भी भी फोकस कर सकते हैं यहीं कि किसी का brainwash करने के अंदर कुछ ऐसे लोग जम्माण किस्मीर में जो कि कहें, जम्माण किस्मीर की जो दबेवे section है, उनको identify करेंगे, उनका brainwash करेंगे कि इंडिया अच्छा नहीं है, यह आपके अथलाफ ऐसे काम कर रहा है, इसने आपके दादा को मार रहा है, यह किया है फलाणा डिम का, और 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 गॉर्ण वर्कर के हैं, आपके terrorist भी हो सकते हैं, जो कि इंडिया के अंदर है, कि क्या है, इंडिया के अंदर बम धमाके करेंगे, तो ओर क्या है, इंडिया के ले आतंगवाद बन जाएगा, समझ रहे हो यहीं, ओजिड डबलू के हैं, तीन-चार तरह के हो सकते हैं, लेबर के रूप में भी फाइनेंस करने वा़े भी, डैडिकलाइज भी कर सकते हैं, और प्लस में हम बात करते हैं तो आतंगवाद भी कर सकते हैं, तो यह होगे और गॉर्ण वरकर का मतलली और ground worker है वो basically marginalized section ही होता है society का और उसको कहा है brainwash करके देश के अंदर आतमवाधी गतीव इदियों में सामिल करवाय जाते हैं यहीं बारत की धर्ती पर वो लोग जो कि terrorism को support कर रहे हैं उसके लिए कोई ने कोई जुगार्त गार help कर रहे हैं जमर्ण किसमें में लोग हैं रहने के लिए घर देते हैं उनको funding provide कराते हैं कोई उनको information देता तो वो क्या है और ground worker है और दोस्तों यह और ground worker है यहीं OJW है ना इनको identify करना easy नहीं होता क्योंकि यह उसी देश में रहते हैं जहांपर क्या है attack हो रहा है तो इसलिए इनको identify करना funding दे सकता है कोई लोगों को radicalize कर सकता है कोई financial वगरा कर सकता है कोई आतंवाल बंफोर सकता है ऐसे काम होते हैं ठीक है तो यह मैंने आपको थोड़ा सा समझा दिया I hope कि यहां तक आपको समझ में आ गया हो कि और ground worker वगरा क्या होते हैं अब एक छोटी स्टीज और है जैसे यह एक society है पूरी goals ही मैंने आपको बताया और यह section के है आपका OJW में काम कर रहा है तो जो यह बचे वे कुछ लोग रहा गये यह society का जो बचावा section रहा गया जो की OJW activities में सामिल नहीं है इसके लिए word use होता है वो होता है आपका fence F-E-N-C-E और इसको बोलते है sitr S-I-W- fence sitter तो fence sitter का मतलब के है society के वो लोग जो की basically neutral है वो कोई भी OJW activities में सामिल नहीं है समझ रहे हो इनके लिए word उचाता है fence sitter अब आप बताईए यह देखा जे fence sitter कौन से है fence sitter वो लोग है जो की radicalized नहीं हुए है लेकिन इनको target किया जाएगा क्यों क्यों क्योंकि यह अभी तक ह है इनका दिल साफ है तो जो आपके OJW लोग होते है या अब हो सकते हो जो बाकी लोग होते ना वो कोशिस करेंगी कि भया इस सेरे में जो साफ सुथरे लोग है ना इनको कहें धिरे-धिरे कहें आपका radicalized क्या जाए और इस पूरे के पूरी society को कहें एक तरिके से OJW में convert क it तो यह थोड़ा सा मैंने आपको समझाया sequence क्या है I think समझ में आ गया होगा क्योंकि उपेसी ने एक बार question पूछा भी था हम देख़ो आगे discuss भी करेंगे OJW के बारे में देख़ो यहापर question पूछा वाई उपेसी ने 2019 में question पूछा था कि the beginning of jamaat-e-islami brought the focus into our ground worker तो यह हम discuss करेंगे और ग्रांड वर्कर के हमने आपको बता दिया और इसके बाद में पूछा है कि examine the role played by OJW's assisting terrorism organization insurgency वगरा तो हम सारा बताने वाला हूँ यह नि मैं आपको सारी चीज़ बताने वाला हूँ यहाप रहती एक चीज़ तो बाद में आप discussion को attempt कर लेना एक बार सारा और समझा जेता हूँ चीज़ें दो दिन चलेगी एक class उड़ी लंबी रहेगी क्योंकि worker वाला concept के हैं आपको समझ में आ गया अब दोस्तों बात यह है कि कोई भी देश दूसरे देश में terrorism कैसे फ़लाता है मैं आपको समझाता हूँ आप समझे जैसे यह है state A state A और यह है state B ठीक है state A कौन सा है जो कि terrorism को क्या है फैला रहा है और state B का मलब कह है जहां पर target क्या जाएगा यहनि symbol समझो भी बोल सकते हो A का मला बोलते है आपर Pakistan example लेलो और B का मलेलो इंडिया कि Pakistan इंडिया में क्या है टेक करेगा तो ऐसा थोड़े जैरेक लिया क्या क्या करेगा नहीं इसकी तरीक है पाकिस्तान की वो समझाता हूँ कैसे यह sequence होती है सबसे बढ़े Pakistan क्या करेगा अपने लग्यांके जो ग्रोफ वगरां की बारे में कि हा ँपको वहाँ पहर को जाका यह सब करना है एक तरीके से अपने एरिया में कहा है क्या है WORKERS को त्यार कर प्रूप करी जाएगी इन और इन गूरूप कहा है सब से पहले दोसटे हो और הא करूप कि पाकिस्तान की धरतिबे ब जाएगा इंडिया, तो अब आएंगे इंडिया, और इंडिया के अंदर के क्या करेंगे, यहां की जो soft target है, marginally section है, उनको identify करके, उनको कहे हैं brainwash करेंगे, और यहां पर कहे हैं, बहुत सारे और proxy group बनाएगे, यहां पहले तो group के हैं, पाकिस्तान में या जो आपकी A stator वहाँ पर बने, इसके बाद में धिरे-दिरे के हैं, उनको B state में बनाएज जागा यहां पर, और फिर यह क्या यहां के अंदर दंगे फलाएगे, यह concept होता है, समझ रहें, क्योंकि इससे पता भी नहीं चलता ना, दूसरे देश को, कि भाया किस ने किया, तो यह basically, जब्वेंड के स्पेर में, पाकिस्तान की द्वारा यूज की गिए टेक्निक की, और दोस्तों, इसके बाद में खास बात क्या है, वो भी हम आपको समझाता हूँ, सुनना धान से, एक word और आता है आपके सामने, वो आता है आपके सामने, competitive terrorism industry, यह word आपको मिलेगा, सोट में उसको बोलते हैं, CTI, competitive terrorism industry, दोस्तों, competitive terrorism industry क्या है, वो समझाता हूँ, यह पाकिस्तान है, ठीक है, इसने कहा है, बहुत सारे कहा है, आपके proxy group बने, proxy group को में बलब, जो इंडिया के लिए टेक करेंगे, उनको, बहुत सारे group तियार किया भ समझें, इनको क्या के रहा है, इंडिया के अंदर फिजएगा, अलग अलग जगए, इनको बेजा है इंडिया में, यह group इंडिया में आई, बहुत सारे proxy group बनेगी, समझ रहे हो, बहुत सारे group और और बनेगी, यहाँपे लोगों को, youth को, जो भी target है, उनको पकड़ यहीं आर दस तो यह थे, आर दस और बंगे, तो एक तरकी साब हो सकते हो, कि काफे सारे गुरूप हो गए हैं, और यह गुरूप के हैं, अब आके इंडिया में के हैं, जगह जगह टेक करेंगी, तो बताओ एक competitive industry build-up होई नहीं भी, यहीं एक आतंगवाद की एक industry build-up होई न हैं, तो इमें होड चलेगी, होड क्यों चलेगी, कि उसी साब से इनको funding मिलेगी, कोमन सी बात ही हैं, जो अच्छा काम करेगा, उसको वैसे ही funding मिलेगी, उसकी उतनी ही चलेगी, आपको बता हैं, competition हब जगह होता हैं, तो जब भहुत सारे proxy group होके अटेक करते हैं, तो सारी आतंगवादी गतिविदियां करवाई जाते हैं, ठीक है, यह आपको धान रखना है, clear, तो यह मैं थोड़ा सा आपको बताया हूँ, अब हम आगे चलते हैं, दोस्तों यह OJW है ना, यह society के लिए बहुत कतनाक होते हैं, किसी भी देश में यह और ground worker बनना बहुत कतना होता है, क्यों, क्यों और ground worker का हैं, labor का काम करते हैं, plus में forces के लिए भी काम करते हैं, plus में finance भी करते हैं, plus में radicalization का भी काम करते हैं, plus में आतंगवादी गतिविदियों में सामिल होते हैं, तो हर एक activities में सामिल होते हैं, इसलिए इनको बड़ी समस्या होती है, इनको खतम करन की solution नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपको बता है इंडिया के इंदर जो यह बहुत सारे proxy group बन गए हैं कि इनको सब को मार सकते हो क्या आप बताओ पोसिबल नहीं क्यों भारत के लोग है इनका brainwash क्या गया है नहीं मारना is not a solution तो इसके लिए सरकार क्या करती है इसके दोस्तों सरका क्या करती है जो जिस धर्म के वो लोग होते हैं सुनो ध्यान से जिस धर्म के वो आतंगवादी है जो लोग बनते हैं स्टैप के OJW सरकार उनको पकड़ती है ठीक है इसके बाद में क्या करती है उसी धर्म के जो अच्छे scholars हैं जो की अच्छा knowledge रखते है ना उन से सरकार के उनको ध्रे-द्रे उनका brainwash ठीक करती है, यह उनको वापस से कहा है, सही रिस्ते पर लेके आती है, ठीक है, उनके लिए camp चलाई जाते हैं, इसलिए आपने देखा हुआ गई है और आपने सुना है, कि जम्मुवर्ण केसम में बहुत सारे कहा है, दी-radicalization केम जलाती है सरकार, उसका रेजन ही है, क्योंकि यह जो OJW workers है न, इनको मारना solution नहीं है, इनका solution क्या है, कि भी है इनका वापस brainwash ठीक करना पड़ेगा, इनको चीज़े समझानी पड़ेगे, इनको पट्री बलाना पड़ेगा, और फिर सरकार वहाँ पर development वगरा कर आप लोगों को कब तक मारोगे, एक मर गया, दो मर गया, तीन मर गया, तैसे आज आज आतंगवाद को देख लो, आतंगवाद कभी मर थोड़ी सकते है, वो एक ideology है, तो उसको क्या दिरे-दिरे change करना होगा, उसमे reform लाने पड़ेगे, तब ही जाके वो चीज़े खतम हो सक ठीक है, यह आपको धान रखना है, यानि इस टैप के जो यह concept of terrorism है इंडिया में, इससे निपढ़ने का solution क्या है, इसका mitigation यही है, कि भिया de-radicalization camp चला जाएं, मारना solution नहीं है, क्योंकि वो उसी देश के लोग है, इसी कारण सरकार के अगरतिये, जमूर्ण के समय में camp चला आगे, जैसे दोस्तों, थोड़ा समय आपको इंडिया का scenario समझाता हूँ, मैं लेख flowchart की form में, होता क्या है, after 1971, पाकिस्तान की बात कर रहें, 1971 में जो पाकिस्तान हार जाता है, तो क्या करता है, इंडिया से indirect war लगता है, इंडियरेक्ट वोर करता है, किसकी help से, प्रोक्स गुरूब बनाएगा, गुरिला वार गितरें, उन से, और ये प्रोक्स रूप क्या करेंगे, इंडिया के अंदरा के कहें, और जीडबलू, और ग्रांड वर्कर तियार करेंगे, अपनी forces तियार करेंगे, जो मनि अब आपको समझाया, और ये और ग्रांड वर्कर हैं, इं competitive terrorism industry को build-up कर लेते हैं, competitive terrorism industry का मतलब के हैं, कि बहुत सारे proxy group बन जाते हैं, इंडिया के अंदर, और ग्रांड वर्कर के द्वारा, और वो क्या आपस में होर्ट में लग जाते हैं, कि मैं इतना धमा का, मैंने ये क्या, मैंने ये आपस में, उन में competition चलने लग जाता है, जब terrorism industry में आपके competition चलने जाता है, उसको बोलते हैं, CTI या competitive terrorism industry, जो कि इंडिया में 2005 में आती है, तो थोड़ी सी sequence या रखना, कि 1970 में पाकिस्तान, उसके आदमें वो इंडिया से क्या है, indirectly war के लिए focus करता है, और और ground worker त्यार करता है, अब और ground worker क्या है, पहले पाकिसान अपन जाने जाती है, ठीक है, clear, चलते हैं फिर आगे, got it, ठोड़ा सा clear हो गया होगा, अब दोस्तों, जो मैंने आपको पीसे story बताई अभी, कि किस तरह के से अफ़कानिस्तान के अंदर ये group वोगरा चले थे, ये मुझे दिन वाला तो रखो समझाता हूँ, बात है 1979 की, ठीक है 1979 में USSR versus क्या था, ठीक है, और USSR ने क्या किया, USA ने अपने साथ में आपको बताया कि साओधी अरफ और प्लस में पाकिस्तान को लिया, क्यों लिया, क्योंकि USSR को हरा ना था, इसके लिए उसने ये माम किया, और इसमें क्या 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 क्या, USA ने basically क्या है, funding दितिया रखना, USA क्या है, funding provide कराता है, हतियार और प्रवाइड कराता है, Saudi Arab क्या है, Saudi Arab ने क्या है, लोगों क्या है, Afghanistan क्या है, radicalize किया, यह उनको क्या है, brainwash किया, और Pakistan ने क्या क्या है, पाकिस्तान ने basically, एक तरगे से आप वो सकते हो, उनका, पाकिस्तान का land use क्या गया, यह वहाँ पर क्या है, camp लगाएगे, यह पाकिस्तान के अंदर camp लगाएगे, वहाँ पर Saudi Arab के लोग आ गया, Saudi Arab के जो लोग brainwash करने वाले थे, उनको बुलाया गया, और USA ने funding दी, और यहाँ पर सारे के सारे यह system चल रहा था, और इसलिए क्या हुआ, concept बाद में हुआ क्या, अफगान कि बिया, Islam है, हो कहा है, in danger, Islam in danger, क्या खा, due to socialist, यह आप हो सकते हो, कि बिया, रस्या की वज़े से आपका, जो इसलाम हो, खत्रे में आ गया है, क्योंकि रस्या कहा है, किसी धर्म को नहीं मानता है, रस्या बगवान को नहीं मानता है, तो आप इसका काम दमा कर रहे हैं, ठी ठीक है, got it, okay, तो यह आपको थोड़ा समझ में आ गए, कैसे उन्होंने काम किया, जो मैंने आपको बता दिया था, अब हम आगे बात करते हैं, जिसा मैंने आपको बता है, कि बिया पाकिस्तान को कहा है, दोस्तों, यहां से experience मिल गया था, और आपको धानी है, लगभर हम ब कहानी ही होती है, एक होता है, जनेवा अकोर्ड, यह आदक ना, जो उसमें, आई-र भी काम आता है, जनेवा अकोर्ड, उस जनेवा जो अकोर्ड है ना, उसके मिल ही डिसाइड होता है, कि USSR के हैं, इस से Cold War से हाथ खड़े गा जाता है, कि भिया मैं लड़ाई नहीं तो आपका आगे पुष्ट करेंगे, तो यह हम आगे डिसकस करने वाले हैं, नेक्स्ट क्लास में, तो अभी तक आप यह समझ लेना, क्लियर है, तो आजगी इस सेशन में नहीं है, नेक्स्ट अपन अगले सेशन में रेखते हैं, ठेंक्यू, कुछ डाउट वगर हो, तो आ कि घम इस je जा रे झाले हैं, तो आपका आगे वन टो आता हैं, तो आपका दिसक्ट कि आपकार आपके जापका।